ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में बहुत स्वागत है। यदि आप ज़िंदगी से परेशान हैं, हताश हैं, बहुत मेहनत करते हैं लेकिन फिर भी फल नहीं मिलता है, हमने हमेशा लोगों का अच्छा किया लेकिन उसके बाद भी हमारे साथ ही ख़राब चीज़ें घटित हुई, लोग हमें धोखा दे देते हैं, हमारा व्यापार नहीं चलता, हमारी शादी नहीं हो पा रही, न जाने कितनी परेशानियां मुझे अक्सर कमेंट्स में मिलती है ज़िंदगी से जुड़ी हुई कि हम ज़िंदगी से परेशान हो चुके हैं, हमारी यह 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 परेशानियां हैं, वो कितनी भी परेशानी हो सकती है। तो अगर कोई परेशानी है आपकी ज़िंदगी में या ज़िंदगी से आप परेशान हैं तो मेरी इन बातों को अपने जीवन का हिस्सा बना लें, ये परेशानी आपकी हमेशा के लिए ख़त्म हो सकती है। ये मैं दावा करता हूँ, आपसे वादा भी करता हूँ। लेकिन इस पूरी जानकारी को आप अपने जीवन में आत्मसात करें, इन चीज़ों को अपने जीवन में अपनाएं, तब जाके सब चीज़ें क्लियर हो पाएगी दोस्तों। तो उससे पहले एक निवेदन है आपसे कि अगर आप इसी तरह की अच्छी जानकारी आपकी राशि से जुड़ी हुई चाहते हैं तो स्क्रीन पर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, वीडियो को अभी लाइक कर दें, कमेंट्स में भोलेनाथ का कोई नाम लिख दें। और अगर अपनी कुंडली का एनालिसिस हमसे करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर नंबर चल दे चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। सबसे पहली बात है कि जो भी परेशानी है हमारी, उस परेशानी को हम अच्छे से पहले खुद समझें। लोगों की भाषा में मत समझिएगा, लोगों के दिखावटी पने में मत समझिएगा, हम खुद उस चीज़ को ऑब्जर्व करें। ये बहुत बार लोग गलती कर देते हैं कि खुद की परेशानी दूसरे लोग उसका एनालिसिस करते हैं या दूसरे लोग उस चीज़ को बताते हैं कि ऐसा हो जाएगा, ये हो जाएगा, और हम उससे मन में कई सारे डर भर लेते हैं। तो कभी भी कभी भी इस तरह से हमें नहीं करना है। जो हमारी परेशानी हम खुद उसके बारे में अध्ययन करें, उसमें क्या हल निकल सकता है और उसका जो रास्ता है हम स्वयं बनाएं। ये बात हमेशा याद रखें दोस्तों, क्योंकि खुद को खुद से बेहतर कोई नहीं समझ सकता और आप इस बात को अपने जीवन का एक हिस्सा मान लें। दूसरी बात है चिंता। किसी भी विषय का चिंता करना छोड़ दें। चिंता चिता के समान है। चिंताओं से हम वर्तमान जो चल रहा है इस पल को खो रहे हैं। इसलिए किसी भी विषय की चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं, चाहे खराब हो, अच्छा हो, बुरा हो, सब होगा, पर हमें चिंता नहीं करना है। जब आपके मन में ये भाव जागृत हो जाएगा, जब आप चिंता करना छोड़ देंगे, मैं आपसे वादा कर रहा हूँ दोस्तों कि आप जो परिवर्तन देखेंगे खुद में वो सोच भी नहीं सकते हैं। तीसरा और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण, और मैं वादा करता हूँ कि इसे अगर आप करेंगे तो शायद आपकी बहुत सारी परेशानियाँ खत्म हो सकती है, अपने गुरु मंत्र का जप। अगर कोई गुरु मंत्र नहीं है आपके पास तो ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें, ज़्यादा से ज़्यादा जप करें। जितना सोचेंगे, जितना जप करेंगे उतना अच्छा रहेगा। चौथी बात, आप हमेशा खुद को पॉजिटिव रखें, खुद को खुद मोटिवेट करते रहें, लोगों की बातों में ना आए। लोग डीमोटिवेट करने वाले हैं, दुनिया में नेगेटिविटी ही है, पॉजिटिविटी सिर्फ हमें खुद को जागृत करना होती है। और हम पॉजिटिविटी कैसे जागृत कर सकते हैं? जब हम पर खुद पर यकीन होगा, हम चीज़ों के बारे में सही तरीके से जानकारी होगी, हमारा अध्ययन होगा, तभी हम चीज़ों को समझ पाएंगे। कुछ यही तरीके हैं दोस्तों। अगर अच्छे लगो तो लाइक करना।